इस वक्त हमारे साथ मौजूद है शर्मिष्ठा मुखर जी आईए बात करते हैं मैडम जिस तरीके से राहूल गांधी जी अपने स्टीफ़े को लेकर एक ही बात प्याड़े हुए हैं कि वो इस बार स्टीफ़ा देंगे और एक नया अध्यक चुना जाएगा उस पर आपका कहना है क्योंकि तमाम समर्दक उनके दिल्ली परदेश से यहाँ पर इकठे होए हैं और ये कहने के लिए एकठे होए हैं कि आपको स्टीफ़ा नहीं देना जी उस पर आपका कहते हैं बिल्कुल एक दिन में सब ठीक कर दे तो राहुल गांधी जी बहुत ही अच्छा उनकी नेथ्यत को में कॉंग्रेस तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और संगठन में भी उन्होंने बहुत अच्छा बहुत सारे काम किया हैं तो हम चाहते हैं कि वह कॉंग्रेस का अध्यक्ष तीकि जिसके चलते हों सही फैसले नहीं ले पाते हैं प्रेस कांफरेंस जो मैंने देखा तो उस प्रेस कॉंफरेंस में इससे कुछ भी नहीं बात कर घा था में बहुत ही सिंपल वेज हुए हैं चुनाओ का जो भी लकिजा रही हैं वह अपनी और स्पराइस कर रहा हैं CW से में क्या हुआ, CW से में उसका हम न्यूस पेपर में अलग-अलग रिपोर्ट्स पर रहे हैं, लेकिन CW से में actually क्या हुआ, किसी को नहीं पता, क्योंकि उसमें से कोई official हमारा पास नहीं बोला है, तो यह जो राहूल गांधी जी का statement आप बोल रहे हैं, वो statement भी हम अकबा जिसके चलते, Congress दुबारा से come back करेगी, क्योंकि अब Congress के पास खौने के लिए कुछ नहीं पाने के लिए सब कुछ है, क्योंकि एक ऐसी statement यह है, और आप सब समाननी भी पड़ेगी, तो Congress के पास ऐसे concept plus points होंगे, जिनको लेकर Congress दुबारा से come back करेगी, क्योंकि ground level पे काम कर देखिए, जैसे मैंने बोला कि कोई भी Congress अध्यक्ष का पास या किसी भी political leader का पास कोई जादू छड़ी नहीं होता है, कि वो जादू छड़ी खुमाए, और immediately सारा solution, सारा problem जो है, उसका solution निकला है, पिछले 17 महीने में राहूल गांधी जी जिस तरह से काम किये, और उसका चुनाओ में हम state assembly में भी हमने देखा, कि उसका चुनाओ में बहुत अच्छा मिला है, लेकिन अभी जो हार हुआ है हमारा, तो इस विशह में चानबिन हो रहे है, senior leaders इस विशह में चर्चा कर रहे हैं, introspect करना बहुत ज़रूरी है, और वो हो भी रहे है, की points क्या होगा, व यह पूरे CWC की डुमेन है, यह Congress President on Congress Working Committee, जो की Congress की highest decision making body है, यह उनकी decision है, लेकिन पहले भी राहुल गांधी जी जिस तरह से, अपना संकथन को जिस तरह से उन्होंने बहुत सारे नए चेहरे भी लाए, और बहुत सारे पुराने experience लोग भी लाए, तो हम Congress का हमारा यही साथ नए उर्जा, नए चेहरा भी राहुल गांधी जी ने पिछले 17 महिने में संकथन में उन्होंने इंडक्ट किया, रहुल गांधी जी क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे, वो निर्ने उनका है, और जो भी निर्ने वो लेंगे, हम Congress के कारे करता है, पूरी तरह से उनके हम खड़े हैं, Congress का टॉप लेवल का management जो है, जो भी नतीजे उसको लेने है, वो लेगा, और राहुल गांधी जी को अब वो उनकी निजी राय है, उनकी इंडिवीजुली एक सोच है, कि वो अपना स्तीफेक पर पुनर विचार करते हैं, या नहीं?